Hello friends, I am Ishwar Sanoria. Welcome to our channel English Talk. आप देख रहे हैं डेली इंग्लिश 10 PM। दोस्तों, आज की क्लास शुरू करने के पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको लगातार ये क्लास मिलती रहे। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज के कुछ मोस्ट कॉमन मिस्टेक्स। जी हाँ दोस्तों, मोस्ट कॉमन मिस्टेक्स। इंग्लिश बोलते समय, इंग्लिश लिखते समय हम दोस्तों कई सारी ऐसी छोटी छोटी गलतियां करते हैं जिससे हमारा इंप्रेशन हो जाता है ख़राब, क्योंकि हम इनकरेक्ट इंग्लिश बोल देते हैं या इनकरेक्ट इंग्लिश जो है हम लिख देते हैं। तो आपसे गलती ये ना हो दोस्तों, इसलिए आपको ये छोटी छोटी बातें बस याद रखेंगे तो आपसे ये गलतियाँ नहीं होंगी और आपका इंप्रेशन बहुत अच्छा रहेगा। आइए शुरू करते हैं। पहली जो मिस्टेक जनरली लोग करते हैं वो पीपल is. तो ये दोस्तों ये ध्यान रखना होगा आपको कि जो पीपल वर्ड है उसका अर्थ होता है लोग, और आप जानते ही हैं कि लोग जो वर्ड है यहाँ पर people, it's a plural noun. चूँकि प्लुरल नाउन है इसलिए हमेशा याद रखें पीपल के साथ में आने वाली जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो हमेशा प्लुरल वर्ब होगी। लाइक are का आप प्रयोग करेंगे यहाँ पर, पास्ट टेंस में यूज़ करेंगे तो वर का यूज़ करेंगे, हैज और हैव में से हैव का यूज़ करेंगे, यानी जो भी वर्ब आपको यूज़ करनी है उसको प्लुरल वर्ब के रूप में आपको यूज़ करना पड़ेगा। Like people are not very careful in lockdown, people are not very careful in lockdown. यदि आप कभी इसको बोल देंगे पीपल is very careful तो ये सेंटेंस एक्चुअली दोस्तों गलत हो जाएगा और आपका इंप्रेशन हो जाएगा खराब। सेकंड, दूसरी मिस्टेक देखें दोस्तों, ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो मैंने कई लोगों से सुनी है। बहुत सारे लोग बोलते हैं I am agree, मैं सहमत हूँ। जब वो किसी बात के लिए कहते हैं कि मैं इस बात के लिए सहमत हूँ तो वो बोलते हुए सुने जाते हैं I am agree, जबकि ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, क्योंकि एग्री जो है वो एक एडजेक्टिव नहीं है, वो एक वर्ब है। एग्री का अर्थ होता है सहमत होना। यहाँ पर जब हम is am are के बाद में अगर कोई एडजेक्टिव यूज़ करेंगे तब ये करेक्ट होगा। क्योंकि एग्री एक वर्ब है और वर्ब होने के कारण आपको डायरेक्ट इसको यूज़ करना पड़ेगा I agree, मैं सहमत हूँ। सो यहाँ पर हम I am agree कभी ना बोलें दोस्तों, ये हमें पूरा तरह से गलत है। इसको कहने से आपका इंप्रेशन खराब होगा, आप इनकरेक्ट इंग्लिश के फ्रेज का या सेंटेंस का यूज़ कर रहे हैं। हम जब हमेशा बोलें आप I agree तो आपको कहना है I agree what you say, जो तुम कहते हो मैं इस बात से सहमत हूँ। I agree that you say, जो आपने कहा, जो आप कहते हो मैं उससे सहमत हूँ। सो आज से आपको बोलना है दोस्तों I agree.
Next, I know him good, ये भी गलत है दोस्तों। इसमें हमेशा याद रखें कि गुड जो वर्ड है वो एक एडजेक्टिव है और इस तरह से हम गुड का प्रयोग नहीं कर सकते। यहाँ पर हम ये कहना चाहते हैं मैं उसे अच्छे से जानता हूँ। जब भी हम किसी चीज़ के लिए कहना चाहते हैं अच्छे से, सो यहाँ पर हमें गुड का एडवर्ब की ज़रूरत पड़ेगी और वो एडवर्ब होता है दोस्तों वेल। तो जब आप बोलेंगे कि मैं उसे अच्छे से जानता हूँ तो आपको कहना है I know him well. यदि आप I know him good बोलेंगे तो ये इनकरेक्ट है। आज से आपको करेक्ट बोलना है I know him well. इसी प्रकार से I know them well, मैं उन्हें अच्छे से जानता हूँ। I know Hindi well, मुझे हिंदी अच्छे से आती है। I know Hindi good नहीं कह सकते, आपको कहना होगा I know Hindi well. Next, इसी प्रकार से ये वर्ड है दोस्तों I have 20 years. अब चूंकि अपनी हम खुद की एज बताने के लिए कहेंगे दोस्तों, हैव जो होता है वो पोजीशन यानी किसी प्रकार के अधिकार को दर्शाता है। जब हम अपने पास कुछ होना बताते हैं तब हम बोलते हैं I have 20 books, I have many friends. यानी हैव का यूज़ हम अधिकार को बताने के लिए करते हैं, ना कि अपनी खुद की अवस्था को बताने के लिए। यहाँ पर हम अपनी आयु बता रहे हैं तो हमें कहना होगा I am 20 years. I have के प्लेस पर यहाँ पर हमें I am use करना पड़ेगा। मैं 20 साल का हूँ, यदि आपको ये कहना है तो आपको कहना पड़ेगा I am 20 years, I am 20 years old, मैं 20 साल का हूँ। करेक्ट सेंटेंस आपका होगा I am 20 years old या फिर I am 20 years old बोलना भी आवश्यक नहीं है, बट वर्ब का आपको याद रखना होगा I have ना होकर के I am का यूज आपको करना पड़ेगा। इसी प्रकार से दोस्तों I have other books, तो ये ध्यान रखना दोस्तों, अदर का अर्थ होता है दूसरी, सो यहाँ पर दूसरा या दूसरी, तो ये ध्यान रखना होगा अदर के साथ जो नाउन कनेक्ट होता है उस नाउन का आप प्लूरल नंबर यूज कर सकते हैं। अदर के साथ में एस लगाना गलत होता है। I have others books नहीं कहेंगे, हमें कहना होगा I have other books, I have other stories, I have other ideas. इस तरह से आप कहें यदि वो प्लूरल नंबर में यूज कर रहे हैं तो, like I have other books, मेरे पास कुछ दूसरी किताबें हैं। I have other mobiles, मेरे पास दूसरे मोबाइल हैं। यदि सिंगल एक मोबाइल के लिए कहना है I have other mobile, I have other story, I have other idea, इस प्रकार से कहना है दोस्तों। नेक्स्ट मिस्टेक हम जो करते हैं दोस्तों, I lost the bus, ये ध्यान रखना है बस कभी भी लॉस्ट नहीं होती, बस को हम एक प्रकार से मिस कर जाते हैं, चूक जाती है। तो बस, ट्रेन या हमारी कोई फ्लाइट या कोई ट्रेन, इस प्रकार से जब वो चूक जाती है तो उसके लिए हमें दोस्तों बोलना पड़ता है missed. I missed the bus, I miss the bus, मेरी बस छूट गई। I miss the train, I miss the train. So आपको कहना है I miss the train as I was late, चूंकि मैं लेट हो गया था मेरी बस छूट गई। तो आज से दोस्तों आपको यूज़ करना है I missed, ना कि I lost.
इसी प्रकार से कॉमन मिस्टेक जो हम करते हैं दोस्तों वो होता है एवरी वन या एवरीबडी के साथ में हेल्पिंग वर्ब का याद रखना होगा। It is always singular number. Everyone, everybody, no one, nobody के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का आपको यूज करना है। Everyone is happy. अब सेंटेंस तो कितने भी हो सकते हैं दोस्तों। Everyone is happy to come here, सभी लोग यहाँ आकर के खुश हैं। Everyone is present today, everyone is ready for this work, इस प्रकार से आपको कहना है दोस्तों। नेक्स्ट मिस्टेक जो हम करते हैं दोस्तों वो है I like very much books. ये ध्यान रखना है, लाइक के बाद में पहले आप जिस चीज़ को पसंद करते हैं, जो लाइक का ऑब्जेक्ट है पहले वो लिखना है और वेरी मच का यूज़ उसके बाद में करना है। I like very much books गलत है, आपको करेक्ट सेंटेंस यूज़ करना है I like books very much, I like books very much, I like this movie very much, I like cricket very much, I like Virat Kohli very much, I like him very much. पहले आपको लाइक का ऑब्जेक्ट बोलना है, उसके बाद में वेरी मच का यूज़ करना है। इसी प्रकार से नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों, how do we call this bird. हम इस बर्ड को कैसे पुकारते हैं। So how we call this bird, actually here we are using a question, और क्वेश्चन होने के कारण आपको यूज करना पड़ेगा what do we call this bird. What के बाद में आपको do we लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हम वी का यूज कर रहे हैं और वी जो है एक प्लूरल सब्जेक्ट है, तो आपको कहना पड़ेगा what do we call this bird. हम इस बर्ड को क्या पुकारते हैं, क्या बोलते हैं। How do we की जगह पर आपको कहना पड़ेगा what do we call this machine. हम इस मशीन को क्या पुकारते हैं, what do we call this machine. What do we call this dish, what do we, do के पास यहाँ पर हम वी का यूज करेंगे। What do we call this dish, हम इस डिश को क्या पुकारते हैं। What do we call this bird, हम इस बर्ड को क्या बोलते हैं। तो दोस्तों याद रखें, the correct word for correct sentence is what do we call this bird, ना कि how we call this bird. Generally slangs के रूप में, सुपरफ्लस के रूप में कुछ इस तरह के सेंटेंस स्पोकन लैंग्वेज में प्रचलित हैं, but friends be very careful, ये सभी सेंटेंस इस तरह के जो रहते हैं गलत होते हैं। इसी प्रकार का एक और वर्ड है दोस्तों, he speaks English good. ये भी सेंटेंस गलत है दोस्तों। यहाँ पर देखें गुड का जो यूज़ है वो एक एडवर्ब के तौर पर किया जा रहा है, जबकि ये गलत है, क्योंकि गुड जो है एक एडजेक्टिव है। हम ऐसा कह सकते हैं his English is good, यहाँ पर एडजेक्टिव के तौर पर हम गुड का यूज़ कर सकते हैं। His English is good, उसकी इंग्लिश अच्छी है, लेकिन हम ऐसा नहीं कह सकते कि he speaks English good. Good के प्लेस पर हमें यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पर वेल का, हम कहेंगे he speaks English well, वह अच्छी इंग्लिश बोलता है। He drives the car well, वह अच्छी कार चलाता है। यहाँ पर आप ऐसा नहीं कह सकते he drives the car good नहीं कहेंगे, हमें कहना होगा he drives the car well.
She operates the computer well, वह अच्छे से कंप्यूटर चलाती है। They swim very well, वे बहुत अच्छे से तैरते हैं। They swim good नहीं कहना है, they swim very well. और लास्ट वर्ड आज का है दोस्तों, I am waiting you गलत है। हमेशा याद रखें, हम जिस भी व्यक्ति का इंतजार कर रहे हैं एज ए प्रीपोजिशन वहाँ पर हमें FOR for का यूज़ करना होता है। जैसे मुझे कहना है कि मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ तो मुझे कहना पड़ेगा I am waiting for you, ना कि I am waiting you. जब हम I am waiting you कहेंगे तो वो गलत हो जाता है। करेक्ट है I am waiting for you. I am waiting for my friends, मैं अपने दोस्तों का इंतजार कर रहा हूँ। I am waiting for him, मैं उसका इंतजार कर रहा हूँ। तो दोस्तों I am waiting के बाद में हमेशा याद रखें जिसका भी इंतजार करेंगे उसके लिए हमें इस फोर वर्ड का प्रयोग करना पड़ेगा। I am waiting for my family, I am waiting for my friends, I am waiting for my companions, I am waiting for Rahul, I am waiting for Mohan. इस प्रकार से आपको यूज़ करना होगा। तो दोस्तों आपको आज की क्लास कैसी लगी, पसंद आई हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में कल रात को ठीक 10 बजे। Thank you very much.